इज्जतनगर मंडल का विद्युत परिचालन विभाग आप सभी लोको पायलट और सहायक लोको पायलट का स्वागत करता है। आज हम Neutral Section के दौरान लोको पायलट व सहायक लोको पायलट के द्वारा की जाने वाली कार्यवाही के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि Neutral Section के दौरान लोको का डीजे ओपन करना होता है। अगर किसी कारणवश डीजे ओपन नहीं हो पाता है तो तुरंत ही पैंटो को लोअर करना होता है, जिससे लोको के एक फेज से दूसरे फेज में प्रवेश करने के दौरान होने वाली फ्लैशिंग से बचा जा सके और फ्लैशिंग के कारण संबंधित पावर सब स्टेशन की एमसीबी की ट्रिपिंग से भी बचा जा सके। गाड़ी संचालन के दौरान Neutral Section के आने से 500 मीटर पहले 500 मीटर बोर्ड लगाया जाता है, जिससे चालक को पता चलता है कि आगे 500 मीटर पर Neutral Section है, जिसके साथ ही चालक बी एल सी पी डी दबाकर पर्याप्त प्रेशर बना लेगा और अपनी अधिकतम गति को प्राप्त कर लेगा। आगे चलने के बाद 250 मीटर बोर्ड मिलता है, जहां पहुंचते ही चालक एमपी से नॉच को जीरो कर लेगा और एल एस जी आर लैंप का जलना सुनिश्चित कर लेगा और साथ ही साथ अपना बायां हाथ बी एल डी जे पर रख लेगा। यदि ग्रेडियंट, लोड या फिर स्पीड अनुकूल ना हो तो चालक नॉच को कम करते वक्त एक एक करके एमपी को जीरो पर लाएगा और आगे डीजे ओपन बोर्ड मिलने पर चालक बी एल डी जे के द्वारा डीजे ओपन कर देगा और L S D J lamp का जलना सुनिश्चित कर लेगा। अगर किसी कारणवश यदि डीजे ओपन नहीं होता है तो चालक तुरंत जेड पी टी को जीरो पे करके पैंटो को लोअर कर देगा और आगे डीजे क्लोज बोर्ड आने के बाद डीजे क्लोज करके सामान्यतः गाड़ी कार्य करेगा। Neutral Section के पास हो जाने के बाद आने वाले रोक सिग्नल को ध्यान में रखते हुए सहायक लोको पायलट को कॉरिडोर इंस्पेक्शन करना होता है, जिसमें सबसे पहले सभी सेफ्टी रिले टारगेट्स की जांच, लोको के सभी मुख्य उपकरण जैसे सभी ऑक्सिलरियों, कंप्रेसर्स इत्यादि के कार्य की जांच करना शामिल होता है एवं साथ ही साथ सहायक लोको पायलट द्वारा हाई टेंशन कंपार्टमेंट में या लोको के किसी भी उपकरण या हिस्से से एबनॉर्मल साउंड, धुआं, गंध या आग के ना होने की पुष्टि भी कर लेनी चाहिए। और गाड़ी संचालन के दौरान हर Neutral Section के पास होने के बाद सहायक लोको पायलट के द्वारा कॉरिडोर इंस्पेक्शन किया जाना चाहिए।